बांगलादेश की राजधानी धाका में गुरुवार की रात एक साथ मंजिला इमारत में आग लग गई जिसमें 44 लोगों की मौथ हो गई और 22 लोग बुरी तरे से घायल है जानकर हैरानी होगी कि ग्रीन कोजी कोटेज नाम की बिल्डिंग से 75 लोगों को बाहर निकाला गया जिनमें 42 बेहोश तोह थे सभी को धाका मेडिकल कॉलेज और शेख हसीना नैशनल इंस्टिटूट और बर्न एंड प्लास्टिक सर्जरी ह होस्पिटल में भरती कराये गया जहां चावालिस लोगों की मौत हो गई आग इतनी भयानक लगी थी कि उनको बुझाने में फाय बिर्केट की 13 गाडियों को करीब धाई घंटे लग गए जानकारी पर प्रकाश डालते हुए बांगलादेश की स्वास्तिमंत्री डॉक्ट सामंत लाल सेन ने कहा राच साड़े बारा बजे आग पर काबू पा लिया गया